साल 2002 में जब हमारी शादी हुई तो मेरे पति मैट्रिक पास थे और मैट्रिक पास करने के बाद उनके घर की आर्थिक स्थिति इतनी खराब थी कि घर पर एक टाइम का खाना कैसे बनेगा किसी को पता नहीं था। मेरे पिता मजबूत घर से थे, मतलब कि उनके पास पैसा था। मेरे पिता का कोई बेटा नहीं था, मतलब कि मेरा कोई भाई नहीं था। इसीलिए मेरे पिता ने सोचा कि मेरे पति को घर जमाई बनाकर अपने घर में रखेंगे, लेकिन मेरे पति के स्वाभिमान ने इस चीज का इजाजत नहीं दिया और मेरे पति ने सीधा मना कर दिया मेरे मायके जाने से और घर जमाई बनकर रहने से। संजना नाम की लड़की जो जमुई की रहने वाली है, ये कहती है और बोलते बोलते ढबढबा जाती है। वो कहानी सुना रही थी उस वक्त की जब उसकी शादी एक ऐसे लड़के से हुई थी जो बस मैट्रिक पास था, उसके पास कुछ नहीं था, घर में खाने वाला जो अनाज होता है वो भी नहीं था, लेकिन उसका पति इस बात के लिए भी तैयार नहीं था कि वो अपनी पत्नी के मायका में जाकर घर जमाई बनकर रहेगा। लड़की कहती है कि हम भी मैट्रिक पास थे, वो भी मैट्रिक पास था, और लड़की का नाम संजना है, लड़का का नाम जितेंद्र शार्दुल है और उन्हीं की शादी 2002 में हुई थी। लेकिन ये कहानी सिर्फ इतनी भर नहीं है, ये कहानी उस संजना की है जिस संजना ने अपने पूरे जेवरात को बेचकर अपने पति को इंटर पास करवाया, ग्रेजुएशन करवाया और पत्नी ने कहा कि तुमको सरकारी नौकरी मिलेगी और पति 2007 में शिक्षक बन गया। कहानी फिर यहीं भी खत्म नहीं होती। 2014 में पत्नी को भी सरकारी नौकरी मिल गई और ये तस्वीर जो अभी आप हमारे स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये हाल फिलहाल की तस्वीर है जिसमें आपको जितेंद्र दिख रहे हैं, जिसमें आपको संजना दिख रही हैं और ये कहानी उस दृढ़ इच्छा शक्ति की मिसाल है जिस दृढ़ इच्छा शक्ति के बारे में आज के युग में कल्पना नहीं की जा सकती है। आपको ज्योति ज्योति मौर्य बिल्कुल याद होगी, वो ज्योति मौर्य जिसको लेकर विश्व भर के महिलाओं के चरित्र का चीरहरण किया गया। कहा गया कि महिलाओं महिलाएं तो फायदा उठाने के लिए आपसे सटती हैं, लेकिन बिहार के जमुई की संजना की ये पूरी कहानी जब आप सुनेंगे तब आप इस बात पर एकदम से विश्वास कर लेंगे कि ऐसा नहीं है कि पूरी महिलाएं, सारी महिलाएं ज्योति मौर्य की तरह ही होती हैं। हम कहानी सुनाते हैं, तफसील से सुनिएगा। साल 2002 की बात है। एक लड़का जिसके घर की माली हालत इतनी बेकार थी कि खाने को कुछ नहीं था, जितेंद्र अपना एक किस्सा सुनाते वक्त कहते हैं कि जब घर में खाना बन रहा था तो अनाज था, लेकिन जलावन के लिए लकड़ी नहीं था। मेरी माँ रोड पर से कचरा और चप्पल उठाकर जलावन की तरह इस्तेमाल करती थी। और जितेंद्र आज का युग याद करते हैं, आज का दौर याद करते हैं और कहते हैं ऐसी समस्या अब नहीं है। अब कहानी पर आइए। 2002 में जब शादी हो गई तो जितेंद्र को लगा कि अब उनकी स्थिति ठीक होगी, लेकिन अफसोस कि स्थिति ठीक नहीं हुई। उनकी पत्नी जिनका नाम संजना था वो अच्छे घर से थी, वो भी मैट्रिक पास थी। संजना के पिताजी जो थे उनका कोई बेटा नहीं था, इसीलिए उन्होंने जितेंद्र जैसे लड़के से शादी की कि लड़का घर जमाई बनकर रहेगा। लेकिन शादी के बाद जितेंद्र ने घर जमाई बनकर रहने से सीधे सीधे इनकार कर दिया। उसने कहा, हम किसी भी शर्त पर घर जमाई बनकर तो नहीं रहेंगे। उसके बाद शुरू हुआ स्ट्रगल का, संघर्ष का वो दौर जिसकी कहानी सुनाते वक्त संजना भी रोती है, जितेंद्र भी रोते हैं। जितेंद्र कहते हैं 2002 के बाद समझ नहीं आया कि क्या करें, शादी भी हो गई थी और जब पत्नी को मालूम मालूम पड़ा कि पति घर जमाई बनकर रहने को तैयार नहीं है तो वो गुस्सा नहीं हुई। उसने कहा, ठीक है, बताओ तुम क्या चाहते हो। जितेंद्र कहते हैं कि मुझे पढ़ना था, मैट्रिक मैंने उन्नीस सौ चौरानवे में पास किया था। उसके बाद उन्नीस सौ पंचानवे में पिताजी की मृत्यु हो गई थी, उनका देहांत हो गया था और इसलिए मैं पढ़ नहीं पाया था और शादी हुई। उसके बाद मैट्रिक के आठ साल बाद उन्होंने इंटर की पढ़ाई की। अब पढ़ाई कैसे की? पढ़ाई उनकी बीवी संजना ने करवाई। संजना अपना जेवर बेचती है, वो जेवर जो उसको मायके में मिला था, उसने अपना पूरा जेवर बेचकर अपने पति को इंटर करवाया, ग्रेजुएशन करवाया और पति अंततः 2008 में सात में शिक्षक बन गया। जो संजना थी वो खुद भी मेहनत कर रही थी और संजना भी 2014 में सरकारी नौकरी पा लेती है और अभी दोनों इतने अच्छे से रह रहे हैं कि पूछिए मत। आमतौर पर कहानी ऐसी होती है कि लड़का कुर्बानी देकर लड़की को ब्याह कर घर लाता है, उसको पढ़ाता है, उसके लिए शॉपिंग करता है। लेकिन ये कहानी इसलिए सुनानी जरूरी थी क्योंकि यहाँ लड़का नहीं, लड़की ने अपने जेवर बेचे थे और लड़की ने इस बात का सबूत दिया था कि गरीबी और अमीरी से मतलब नहीं है, अगर प्यार हो, मोहब्बत हो, एक दूसरे के लिए इज्जत हो तो कोई हमेशा किसी के पास रह सकता है। जमुई की संजना और जमुई की जितेंद्र Instagram पर भी खूब वायरल हैं। ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं ये उनके रील्स का है और रील्स से वायरल हुए तब इनकी कहानी सामने आई और कहानी ऐसी है जिसको सुनकर हर कोई वाह वाह कर रहा है। जमुई ही नहीं पूरा बिहार संजना को सलाम कर रहा है और कह रहा है बीवी हो, बीवी हो तो ऐसी ही हो। आपकी प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।